Hindu marriage act की धारा जो 22 है वो इस बारे में बताती है कि जो proceedings होंगी Hindu marriage act के तहत जो भी proceedings होंगी वो in camera होंगी यानि कि वो बंद कमरे में होगी वो आम पबली के लिए खुली नहीं होगी क्योंगी कोड जनरली openly जो है काम करता है open court कहा जाता है उसमें कोई भी वेक्तिजा करके जो hearing हो सकता है लेकिन जो Hindu marriage act के तहत जो proceedings होंगी वो in camera होंगी और ऐसे मामलों को कोई भी वेक्ति जो है print या publish नहीं कर सकता है जो print या publish कर सकता है वो high court या supreme court की judgments जो है उसको print या publish कर सकता है लेकिन उसमें prayer permission जो है court के द्वारा दी जाती है अब अगर कोई वेक्ति ऐसे मामलों मे जो proceedings है या उसके बारे में कोई print या publish कर देता है तो ऐसी प्रिस्तिति में उस वेक्ति पर 1000 रुपए तक के जर्माने का प्रावधन है